नमस्कार दोस्तों, मैं सिद्धांत Olympic Study में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं चकबंदी लेखपाल भर्ती परीक्षा 2015 की। चकबंदी लेखपाल भर्ती परीक्षा 2015 के अंतर्गत ये हमने मॉर्निंग के शिफ्ट का जो ये ग्रामीण परिवेश वाला पार्ट होता है इसका क्वेश्चन सेशन आंसर हम यहाँ पे करने वाले हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि अगर आप लेखपाल की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो सेशन को आप ज़रूर समझ लेंगे और पूरा देखेंगे ताकि ये चीज़ें क्लियर हो जाएँ कि किस तरह से पेपर क्वेश्चन पेपर में पूछा जाता है। तो अगर आप लेखपाल की तैयारी कर रहे हैं, सीरियस स्टूडेंट्स हैं, तो आप पूरा वीडियो देख लीजिएगा ताकि बाद में देखने की नौबत ना रह जाए। चलिए दोस्तों, बातें ना करते हुए डायरेक्ट अपने क्वेश्चन पे आते हैं और क्वेश्चन आप लोग देखिए क्या लिखा हुआ है। और सभी कुछ प्रतीक्षा कर सकता है किंतु कृषि नहीं, यह उद्गार किसका है? कुछ भी प्रतीक्षा हो सकता है लेकिन कृषि प्रतीक्षा नहीं कर सकता है, ये किसने बोला था? तो दोस्तों ये आपका, ये जो आंसर है आपका ये है पंडित जवाहरलाल नेहरू, यानी कि पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। देखिए दोस्तों यहाँ पे एक्सप्लेनेशन भी दिया हुआ है, तो ये बहुत ही अच्छी पॉजिटिव चीज़ है कि साथ में आप जब ऑप्शन देख रहे हो तो इसके साथ में आपको एक्सप्लेनेशन भी मिल जा रहा है, ठीक है। तो दोस्तों आप लोग एक्सप्लेनेशन से काफ़ी सारे क्वेश्चंस बना सकते हो, देख सकते हो और जनरेट भी होकर सामने आएगा, ठीक है। देखिए ये जो पंडित जवाहरलाल नेहरू थे ये उन्नीस सौ सैंतालीस में इन्होंने ये बात बोली थी कि और कुछ भी प्रतीक्षा कर सकता है किंतु कृषि नहीं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। अगला क्वेश्चन है, भारत में रजत क्रांति किससे संबंधित है? भारत में रजत क्रांति जो है ये आपको पता होगा कि अंडा और चिकन का उत्पादन से संबंधित है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसके साथ में जो क्रांतियाँ और इंक्लूड होकर सामने आती हैं उसको भी आप लोग देख लीजिए। देखिए एक है रजत क्रांति, जैसा कि क्वेश्चन में दिया हुआ ये अंडा उत्पादन से संबंधित है। दूसरा है हरित क्रांति जो कि खाद्यान्न उत्पादन से संबंधित है। दोस्तों लोग ये क्रांतियाँ पढ़ लेते हैं और कभी-कभी ये हरित क्रांति ही छोड़ देते हैं, और हरित क्रांति जब एग्जाम में आता है तो वो जो पेड़ पौधे करके ऑप्शन में दे देता है ना, मतलब पेड़ पौधों के उत्पादन को प्रोत्साहित करना, इस टाइप से जो ऑप्शन देखते हैं वहाँ पे वो मार्क करके चले आते हैं, तो ये गलत हो जाएगा आपका। हरित हरित क्रांति जो है ये खाद्यान्न उत्पादन से संबंधित है, पेड़ पौधे या फिर ग्रीन वगैरह से संबंधित नहीं है। जैसा कि हरित आप देखो और ग्रीन रिवोल्यूशन करके कुछ ऑप्शन में दे रहा है तो वहाँ पे आप मार्क करके चले आओ, चीज़ें गलत हो जाएंगी, ठीक है। देखिए अभी फिर आपका श्वेत क्रांति, श्वेत क्रांति आपको पता होगा कि दुग्ध उत्पादन से संबंधित है। नीली क्रांति आपका मत्स्य उत्पादन से संबंधित है। नीली क्रांति अगेन बोल दे रहा हूँ मत्स्य उत्पादन से संबंधित है। गुलाबी क्रांति आपका झींगा मछली से संबंधित है। लाल क्रांति मांस और टमाटर उत्पादन से संबंधित है। स्वर्ण क्रांति बागबानी से संबंधित है। ये सारी चीज़ें लोग याद कर लेते हैं, स्वर्ण क्रांति कभी-कभी नहीं देखते हैं वो, तो आप देख लीजिए स्वर्ण क्रांति जो है बागबानी से संबंधित है, ठीक है। स्वर्ण क्रांति को आप लोग कोई धातु वगैरह पे मार्क के मार्क करके मत चले आइएगा, स्वर्ण क्रांति आपका बागबानी से संबंधित है, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, देखिए केसर के पौधों को, पौधे का कौन सा भाग उपयोग में लाया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, केसर के केसर के पौधे का कौन सा भाग उपयोग में लाया जाता है? तो ये आपका वर्तिकाग्र होता है, स्टिग्मा पार्ट जो होता है ये उपयोग में लाया जाता है। केसर के पौधे का वर्तिकाग्र भाग जो है उपयोग में लाया जाता है। केसर का वैज्ञानिक नाम है क्रोकस सैटिवेक्स। जो भी लिखा हुआ, जो भी आप इसको प्रोनाउंसिएट करना चाहो आप अपने हिसाब से प्रोनाउंसिएट कर लो, लेकिन ध्यान देना जरूरी है कि क्रोकस सैटिवेक्स इसका वैज्ञानिक नाम है। किसका? केसर का। केसर का वैज्ञानिक नाम क्या है? क्रोकस सैटिवेक्स। ठीक है, आगे देखिए, अगला है महाजनी प्रथा का सर्वप्रथम उल्लेख निम्नलिखित में से किस प्राचीन ग्रंथ में हुआ? दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसलिए आप लोग इसे ध्यान से देखिएगा। महाजनी प्रथा का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ पे हुआ, किस ग्रंथ में हुआ? आप लोग देखिए, ये इसका जो ऑप्शन हो जाएगा ये शतपथ ब्राह्मण आपका सही हो जाएगा। शतपथ ब्राह्मण में जो है महाजनी प्रथा का सर्वप्रथम उल्लेख हुआ था। और थोड़ा इससे संबंधित दो तीन डेटा है उसको भी आप लोग देख लीजिए। महाजनी का, महाजनी प्रथा का उल्लेख सत, सर्वप्रथम शतपथ ब्राह्मण में हुआ और ये जो है यजुर्वेद का पार्ट है, ठीक है। और इसके राइटर जो है याज्ञवल्क्य हैं। आपको बस इतना ध्यान देना है कि जो महाजनी प्रथा था वो शतपथ ब्राह्मण से संबंधित है। शतपथ ब्राह्मण जो है यजुर्वेद का ग्रंथ है, यजुर्वेद से संबंधित है। और शतपथ ब्राह्मण के राइटर कौन थे? याज्ञवल्क्य जी थे, ठीक है। अगला देखिए, अगला है ललित किसकी एक उत्तम किस्म है? ललित किसकी एक उत्तम किस्म है? तो ये अमरूद का एक उत्तम किस्म है। कौन? ललित। नाम से लग रहा है किसी का नाम है, लेकिन ललित अमरूद का एक उत्तम किस्म है। आगे देखते हैं इसके एक्सप्लेनेशन में क्या लिखा हुआ है। देखिए, ललित अमरूद की नवीनतम किस्म है, यानी कि अभी नया नया निकला है। इलाहाबादी सफ़ेदा, लखनऊ उनचास प्रसिद्ध अमरूद की किस्में हैं, जबकि सहारनपुर, नागपुर, बेहाद कोकोनट अमरूद की बीज रहित किस्में हैं। तो बीज रहित किस्में कौन सी हैं? सहारनपुर, नागपुर, ये बीज रहित हैं। और जो ललित है ये अभी अमरूद का नवीनतम किस्म है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। कृषि कार्य में लगे ट्रैक्टर की आवाज़ किस स्तर से अधिक नहीं होनी चाहिए? मतलब जहाँ से आप उम्मीद भी नहीं किए होगे वहाँ से क्वेश्चन दे रहा है। कृषि कार्य में लगे ट्रैक्टर की आवाज़ किस स्तर से अधिक नहीं होनी चाहिए? तो ये आपका आंसर हो जाएगा 90 डीबी से अधिक नहीं होनी चाहिए। कृषि कार्य में लगे ट्रैक्टर की आवाज़ पर्यावरण की शोर प्रदूषण दृष्टि से 90 डीबी से अधिक नहीं होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन है सेंट्रीफ्यूगल पंप का पानी निकालने के लिए कब प्रयोग किया जाता है? सेंट्रीफ्यूगल पंप होता क्या है? वो जो आप सबमर्सिबल वगैरह देखते नहीं, वो शहरों में लगा होता है, उसी को, उसी वही एग्जाम्पल है सेंट्रीफ्यूगल पंप का। तो दोस्तों यहाँ पे जो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा ये है डी ऑप्शन। सेंट्रीफ्यूगल पंप जब पानी का निकास मंद और स्रोत ज़्यादा हो तो ये चीज़ें यूज़ की जाती हैं। देखिए इसके एक्सप्लेनेशन में आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे क्या लिखा हुआ है।
सेंट्रीफ्यूगल पंप का प्रयोग तब किया जाता है जब पानी का निकास मंद, सोत ज़्यादा हो। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, जब पानी का निकास मंद हो और सोत ज़्यादा हो, जैसे सबमर्सिबल पंप सिंचाई या फिर सिंचाई का जो मोटर वगैरह होता है, ये सेंट्रीफ्यूगल पंप के अंतर्गत आता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, धान में भूसी का प्रतिशत अनुमानतः कितना होता है? तो धान में जो भूसी का प्रतिशत अनुमान होता है ये ट्वेंटी परसेंट होता है। आ, भारत में भूमि का सबसे बड़ी क्षेत्रफल पर धान बोया जाता है, ये भी आप लोग ध्यान दीजिए, क्वेश्चन आ सकता है कि भारत में भूमि के क्षेत्रफल पर सबसे अधिक क्या बोया जाता है, तो धान बोया जाता है, ठीक है। और गोल्डन धान, धान में सर्वाधिक मात्रा में विटामिन ए होता है। ये भी दोस्तों पूछ सकता है कि गोल्डन धान में कौन सा विटामिन सर्वाधिक मात्रा में होता है, तो गोल्डन धान में विटामिन ए की मात्रा सर्वाधिक होती है। आगे बढ़ते हैं, चावल के उन्नत बीज के प्रति हेक्टेयर बीजारोपण कितना होता है? ध्यान दीजिए दोस्तों, चावल के उन्नत बीज के प्रति हेक्टेयर बीजारोपण दर कितनी होती है? फिर से मैं बोल दे रहा हूँ, चावल के उन्नत बीज के प्रति हेक्टेयर बीजारोपण दर कितनी होती है, तो ये आपका ऑप्शन हो जाएगा पंद्रह किलोग्राम। मतलब जब उन्नत बीज होगा तो कितने एक हेक्टेयर में कितना चावल लगेगा बोने के लिए, तो जब उन्नत चावल होगा मतलब अच्छा चावल होगा तो पंद्रह किलोग्राम एक हेक्टेयर में आप बो सकते हो। देखिए यहाँ पे लिखा भी हुआ है, चावल के उन्नत बीज की प्रति हेक्टेयर बीजारोपण दर पंद्रह के जी की आवश्यकता होती है, जबकि साधारण चावल के बीज की प्रति मात्रा हेक्टेयर बुआई पचहत्तर से सौ के जी तथा रोपाई हेतु तेईस से तीस के जी होता है। साधारण चावल के लिए पचहत्तर से सौ के जी बुआई और रोपाई हेतु तेईस से तीस, और जो उन्नत बीज होता है वो डायरेक्ट पंद्रह के जी आप लगा दो, उसी में आई थिंक सारा का सारा काम हो जाएगा आपका। निम्नलिखित में से कौन सा अम्लीय धरती पर सफलता से उगाया जाता है? निम्नलिखित में से दोस्तों ये आप जो मैंने बोला अभी कि एक ही बार में लगा दो, इसको आप लोग करेक्ट कर लीजिएगा जो भी होगा, मुझे डेटा ज़्यादा पता नहीं है खेती के बारे में, सो मैं यहाँ पे ऑप्शन आपको बता दे रहा हूँ फिलहाल, आप लोग इसको ध्यान में रखिएगा कि जो चावल की उन्नत बीज होती है वो पंद्रह के जी की आवश्यकता होती है एक हेक्टेयर में, और जो साधारण चावल होता है उसमें पचहत्तर से सौ के जी बुआई के लिए और रोपाई के लिए तेईस से तीस के जी यूज़ होता है। अब मैं क्यों रिपीट कर रहा हूँ कि जब मैं देख रहा हूँ उटांग पटांग क्वेश्चन भर दे रहा है तो कुछ भी दे सकता है भाई, बोल देगा कि एक हेक्टेयर में बुआई हेतु साधारण चावल में कितना लगता है, तो बोल देगा तो आपको लिखना पड़ेगा पचहत्तर से सौ के जी, ठीक है। आगे बढ़ते दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा अम्लीय धरती पर सफलतापूर्वक उगाया जाता है? यानी कि जो एसिड वाली धरती होती है उस पर कौन सा फसल या फिर कौन सी चीज़ उगाई जाती है आसानी से। तो यहाँ पे जो है तरबूज, तरबूज अम्लीय मान जो ये पीएच, जो अम्लीय पीएच मान होता है सात से कम वाली धरती पे भी सफलतापूर्वक उगाया जाता है। इसकी खेती के लिए मिट्टी का पीएच मान पाँच दशमलव पाँच से सात होना चाहिए, यानी कि अम्लीय होना चाहिए, five point five to seven तक होना चाहिए। बलुई मिट्टी इसके लिए सबसे उपयुक्त होती है। अम्लीय मिट्टी में सबसे अधिक मात्रा में फलों और सब्जियों को उगाया जाता है। ध्यान दीजिएगा, फलों और सब्जियों को सबसे ज़्यादा अम्लीय मिट्टी में सर्वाधिक मात्रा में उगाया जाता है, ठीक है। आगे देखते हैं दोस्तों, पूसा रसराज किसकी उन्नत किस्म है? पूसा रसराज किसकी उन्नत किस्म है? तो ये खरबूजा की उन्नत किस्म है। कौन? पूसा रसराज। या ऐसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि खरबूजे की सबसे उन्नत किस्म कौन सी है, तो पूसा रसराज। ठीक है, ऐसे ही आपको याद करना है। और भी कुछ किस्में हैं, इसको आप लोग ध्यान में रखिएगा। देखिए, पूसा रसराज, दुर्गापुर केसर, आरको मानिक, काशी पीताम्बरा, पूजा वेदना, पूसा वेदना, आरका ज्योति, डब्ल्यू नाइनटीन आदि खरबूजा की उन्नत किस्में हैं। ठीक है, खरबूजा की उन्नत किस्में कौन कौन सी हैं, फिर से रिपीट कर रहा हूँ। पूसा रसराज, दुर्गापुर केसर, आरको मानिक, काशी पीताम्बरा, पूसा वेदना, आरका ज्योति और डब्ल्यू नाइनटीन आदि खरबूजे की उन्नत किस्में हैं। आगे देखिए दोस्तों, उत्तर भारत में गेहूं के फसल की हेर फेर किस्में की जाती है। अब हेर फेर का मतलब ये नहीं कि कुछ चोरी वाली डकैती वाली बात हो रही है, ऐसा कुछ नहीं है। हेर फेर का मतलब कौन सी फसल पहले कौन सी फसल बाद में बो जाती है। तो आपको पता होगा कि धान और गेहूं की जो फसलें होती हैं इनको आगे पीछे करके बोया जाता है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ उत्तर भारत में गेहूं की फसल के बाद, मतलब इसके गेहूं के हेर फेर में कौन सी फसल बोई जाती है, तो ऑब्वियस सी बात है गेहूं ठंड में बोया जाता है और धान गर्म में बोया जाता है, तो इसके हेर फेर में धान बोई जाती है। इन्होंने लिखा हुआ देखिए, उत्तर भारत में गेहूं फसल की हेर फेर धान की फसल से की जाती है। गेहूं रबी की फसल है जिसकी बुआई सामान्यतया अक्टूबर नवंबर में तथा कटाई मार्च अप्रैल में होती है, जबकि धान खरीफ की फसल है जिसकी बुआई मई जून में तथा कटाई अक्टूबर नवंबर में होती है। इसीलिए धान और गेहूं की फसलों का हेर फेर किया जाता है। आगे देखिए दोस्तों, आगे लिखा हुआ है आपका है एक हार्स पावर कितने के बराबर होता है, तो 746 वाट के बराबर होता है, सभी को पता होगा। और हार्स पावर जो होता है ये 746 वाट का होता है। शक्ति का मात्रक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट किसका मात्रक है, शक्ति का मात्रक है। कौन? हार्स पावर। कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं। ये लोग भी, ये चीज़ भी आप ध्यान में रखिएगा कि कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं। और शक्ति को हम ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं डब्ल्यू बाई टी से, यानी कि टोटल कार्य और टोटल कार्य करने में लगा समय, आपने कितना काम कर डाला और उस पूरे काम को करने में कितना आपने टाइम लिया है, यही आप कैलकुलेट कर लो तो वो चीज़ें शक्ति होती है। और इसको वाट में रिप्रेजेंट करते हैं, आपने ऊपर देख ही लिया। जस्ट वन सेकंड, आप लोग ये भी देख लो कि एक किलो वाट में एक हज़ार वाट होता है और एक मेगा वाट में ten to power six watt होता है, ठीक है। और ten to power three kilo watt होगा, ऐसे लगा दोगे थ्री तो किलो वाट होगा किसमें, एक मेगा वाट में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, देखिए कूड़े से हरित ऊर्जा निर्माण में कौन सा राज्य सबसे आगे है, मतलब कूड़े से हरित निर्माण में कौन सा राज्य सबसे आगे है, कौन कौन सा राज्य, यानी कि दो होंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे हमारा महाराष्ट्र और पंजाब, ये दोनों कूड़े से हरित ऊर्जा निर्माण में सबसे आगे हैं। अगेन महाराष्ट्र एंड पंजाब जो है कूड़े से हरित ऊर्जा निर्माण में सबसे आगे हैं, ठीक है। आगे देखिए इसमें थोड़ा एक्सप्लेन किया इन्होंने, कूड़े से हरित ऊर्जा निर्माण में महाराष्ट्र, पंजाब राज्य अग्रणी है। इसमें किसानों के घास फूस, भूसे आदि से बिजली बनाई जाती है। इस बायोमास मिशन में जहां पंजाब और महाराष्ट्र का उच्च स्थान है, वहीं अन्य राज्य भी इसमें योगदान दे रहे हैं, जैसे उत्तर प्रदेश, हरियाणा, गुजरात, मध्य प्रदेश आदि। इस प्रकार से प्राप्त ऊर्जा को हम नवीनीकरणीय ऊर्जा के रूप में जानते हैं। आगे देखिए दोस्तों, वैज्ञानिक अनुमान से ग्रह पर कितने वृक्ष हैं, मतलब पृथ्वी ग्रह पे लगभग कितने वृक्ष हैं। आ, वैसे क्वेश्चन आना नहीं चाहिए था, लेकिन फिर भी इन्होंने दे दिया है। तीन ट्रिलियन वृक्ष हैं पूरे पृथ्वी ग्रह पे। पृथ्वी ग्रह पे कितने हैं? तीन ट्रिलियन वृक्ष हैं। आप लोग ध्यान में दीजिएगा। और फिलहाल बस इतना ही, रिपोर्ट कहाँ से आई जाना ज़रूरी नहीं है। आगे बढ़ते हैं। कितने प्रतिशत में ग्रामीण परिवार की रसोई में परंपरागत लकड़ी, गोबर आदि से खाना बनाया जाता है? कितने प्रतिशत ग्रामीण में, ग्रामीण परिवार में रसोई में परंपरागत लकड़ी, गोबर आदि से खाना बनाया जाता है, है ना? तो डी यानी कि 85% में ऐसे लोग हैं जो लकड़ी, गोबर इत्यादि से खाना बनाते हैं। सोचिए कितनी हालत ख़राब है, कितनी मतलब आप लोग कितने पीछे हो, हम लोग कितने पीछे हैं अभी अदर कंट्रीज़ से। यानी कि 85% ग्रामीण ऐसे हैं जो लकड़ी, गोबर और जो मिट्टी का तेल वगैरह होता है इस पे खाना बनाते हैं। मिट्टी का तेल आप इसमें इंक्लूड नहीं करोगे, आप जस्ट गोबर और लकड़ी को ही इसमें इंक्लूड करोगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देख लीजिए इसमें थोड़ा सा इन्होंने एक्सप्लेन भी किया हुआ है। पचासी परसेंट ग्रामीण परिवार की रसोई में परंपरागत लकड़ी, गोबर आदि से खाना बनाया जाता है। पच्चीस परसेंट ग्रामीण परिवार में रसोई के ईंधन के लिए लकड़ी का दस परसेंट गोबर की उपालियों का और पाँच परसेंट रसोई गैस का यूज़ करते हैं, ठीक है। जस्ट वन सेकेंड दोस्तों। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन है, देखिए आप लोग ध्यान से, केवल कितने प्रतिशत ग्रामीण परिवार की रसोई में मिट्टी के तेल से खाना बनाया जाता है? आपको पता होगा कि मिट्टी का तेल अब बहुत ही कम परिवार में यूज़ होता है, क्योंकि आजकल इलेक्ट्रिक लाइट प्लस जो ये कई सारे छोटे-छोटे लाइट्स वगैरह जो चाइनीज़ वगैरह आता है ना, जो चार्जिंग वाला, चार्जिंग वाला होता है, ये सभी लोग यूज़ करने लगे हैं। और स्टोव वगैरह का ज़माना चला गया, पहले के लोग खाना बना लेते थे स्टोव पे, लेकिन अब तो गैस वगैरह चल गया है, है ना। तो फ़िलहाल इसकी जो मात्रा ये काफ़ी कम हो गई है, यानी कि रसोई में मिट्टी का तेल जो खाना बनाने वालों का प्रतिशत है वो जस्ट वन परसेंट रह गया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। जाबो ग्रामीण खेती करने का तरीका कहाँ पे विद्यमान है? तो ये नागालैंड में विद्यमान है। जाबो ग्रामीण खेती करने का तरीका कहाँ पे विद्यमान है? तो नागालैंड में विद्यमान है। जाबो ग्रामीण खेती है जिसमें चावल की खेती की जाती है। नागालैंड की आगामी जनजाति में यह अंगांगी जल क्या लिखा हुआ, अगांगी जनजाति में यह महत्वपूर्ण कृषि प्रणाली प्रचलित है, ठीक है। यानी कि जाबो ग्रामीण खेती नागालैंड में की जाती है, अगांगी जनजाति के बीच में की जाती है। अगला क्वेश्चन है, किसान किसान चैनल का प्रधानमंत्री द्वारा कब उद्घाटन किया गया? तो किसान चैनल का जो है ये 26 मई 2015 को डीडी किसान नाम से चैनल आरंभ किया गया। भारत के वर्तमान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 26 मई 2015 को ये उद्घाटित किया गया था। इसका प्रमुख उद्देश्य कृषि संबंधी क्षेत्रों जैसे नई तकनीक का प्रसार, पानी के संरक्षण व जैविक खेती जैसे विषयों का जानकारी कृषकों तक पहुंचाना है। ठीक है, अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन से दो जुताई के प्राथमिक उपकरण हैं? मतलब प्राथमिक उपकरण मतलब जो पहले लोग प्रेफर करते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा मेल्ड बोर्ड हल और मृदा खुदाल, सब साइलर इसको बोलते हैं। ठीक है, इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप लोग ध्यान दीजिएगा कि मेल्ड बोर्ड हल और मृदा खुदाल सब बॉयलर, अगर आप इसको डालेंगे मेल्ड बोर्ड हल और सब बॉयलर नेट पे गूगल पे, तो आपको चीज़ें दिख जाएंगी, इसका पिक्चर दिख जाएगा कि क्या होता है ये चीज़। ठीक है, फिर से मैं बोल दे रहा हूँ कि मेल्ड बोर्ड हल और मृदा खुदाल यानी कि सब साइलर, ये दो जुताई के प्राथमिक उपकरण है। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। सिंचाई में, जस्ट वन सेकेंड, सिंचाई में जल प्रयोग की कुशल मितव्ययिता के अनुसार कौन सी प्रणाली श्रेयस्कर है? मतलब जल प्रयोग की जो सिंचाई होती है ना, उसमें सबसे बेस्ट तरीका कौन सा है जिसमें जल का जो, जल जो वेस्ट होता है वो चीज़ें ना होने पाए। तो ये जो ड्रिप प्रणाली है ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मानी जाती है कि जल वेस्ट ना हो और अपना काम बन जाए। यानी कि इसको एक्सप्लेनेशन में आप देख सकते हो, सिंचाई में जल प्रयोग की कुशल मितव्ययी ड्रिप सिंचाई प्रणाली है। इस विधि की खोज इसराइल ने की थी। इंपॉर्टेंट है, देख लीजिएगा कि ड्रिप सिंचाई की खोज इसराइल ने की। इस विधि के प्रयोग से लगभग 35 से 75% पानी की बचत होती है। इससे पानी सीधे जड़ों तक पहुंचता है। सिंचाई की यह विधि ऊसर, रेतीली मृदा और बागों के लिए अत्यंत उपयोगी है। जो आप देखते होंगे कभी-कभी बाग वगैरह में एक ऐसे मशीन लगा रहता है, तीन यहाँ पर निकले होते हैं और एक घूमता रहता है, पानी यहाँ वहाँ फैलता रहता है ना, वही है ड्रिप, ड्रिप सिंचाई विधि वही है। हमको तो लगता है कि वही है, फिलहाल अगर वही है तो अच्छी बात है। मुझे लग रहा है ड्रिप मतलब बूंद होती है तो वो बूंद बूंद में पानी प्रोवाइड करता है। अब आपकी स्पीड क्या होनी चाहिए वो आप पर डिपेंड करती है। यहाँ पे अगर आप पानी ज़्यादा गिराओगे तो ज़्यादा गिरेगा, कम गिराओगे तो कम गिरेगा। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों, लिखा हुआ मिट्टी का कटाव सर्वाधिक किस प्रकार की मिट्टी में होता है? तो मिट्टी का कटाव ऑब्वियस सी बात है कि बलुई मिट्टी में ज़्यादा होगा, इसमें कुछ कहना नहीं है, बलुई मिट्टी का कटाव सबसे ज़्यादा होता है। भारत में कुल सिंचित क्षेत्र कितना है? मतलब अगर खेती इतने पार्ट में की जाती है पूरे भारत में तो कितने प्रतिशत जो खेती है वो सिंचित है, मतलब जहाँ पे हम पानी को सींचते हैं, तो लगभग 55% एरिया ऐसा है जहाँ पे हम पानी से सींचते हैं। ठीक है, सिंचित क्षेत्रों में। अब आगे देखते हैं थोड़ा कुछ क्वेश्चन यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो आपको यहाँ पे दिया हुआ है। भारत में कुआं व नलकूप द्वारा सिंचित क्षेत्र कितना है? तो 55%, यानी कि 55.9 यानी कि 56% है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि ये नलकूप द्वारा, या फिर क्वेश्चन ऐसे घुमा सकता है कि सबसे ज़्यादा सिंचाई हम किस माध्यम से करते हैं, तो नलकूप द्वारा करते हैं। ठीक है, भारत में सबसे ज़्यादा सिंचाई हम किस माध्यम से करते हैं, तो नलकूप द्वारा करते हैं, जो कि 56% अप्रॉक्स है, यानी कि 55.9% है। अगला जो नहर सिंचाई है वो हम कितना करते हैं, वो 31.4% भूभाग पे।
हम नहर से सिंचाई करते हैं। तालाब से सिंचाई हम 6.1 पार्ट में करते हैं और जो टोटल अन्य स्रोत है वहाँ पे 6.6 पार्ट हम जो सिंचाई करते हैं वो अन्य स्रोतों से करते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं दोस्तों, आ, अगला क्वेश्चन क्या है, इस प्रदेश में प्रचलित धरातल की माप में कौन सा सही नहीं है, ठीक है। तो बी हमारे यहाँ पे सही ऑप्शन नहीं है, बाकी सब सही है। 20 कंचवासी में एक विश्वासी होता है, 20 कंचवासी में, इसको जब मैं आपको पढ़ाऊंगा डिटेल भूमि मापन, जब मैं चैप्टर ओपन करूंगा पढ़ाऊंगा डिटेल में, तो वहाँ पे आप लोग इसको देख सकते हो। फिलहाल अभी आप यहाँ पे समझ लो कि 20 कंचवासी में एक विश्वासी होता है और 20 बिस्वा में एक बीघा होता है, मतलब बिस्वा यानी कि बिस्सा बोलते हैं इसको बहुत लोग, बिस्सा, ठीक है। तो 20 बिस्सा में एक बीघा होता है और एक बीघा में 55 वर्ग गज होता है, यानी कि ये जो है ना ये इसे, तो ये 55 और ये 55 ये मिलके एक बीघा बनता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, वार्षिक क्रम और वर्षांतर फसल उगाने की व्यवस्था को क्या कहते हैं? वार्षिक क्रम और वर्षांतर फसल उगाने की व्यवस्था को क्या कहते हैं? तो ये कहते हैं फसल रोपण अनुक्रम, ठीक है। अनुक्रम के माध्यम से ही, मतलब वो चेंज जो होता है, तो चेंज करते हैं ना, उसी को बोलते हैं फसल रोपण अनुक्रम, ठीक है। इसको थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन के माध्यम से आप देख लीजिए। वार्षिक क्रम और वर्षांतर फसल उगाने की व्यवस्था को फसल रोपण या फिर फसल रोपण अनुक्रम कहते हैं। जैसे गेहूं के बाद दलहन, छोटे अनाज के बाद आ, ये क्या लिखा हुआ है, कतार वाली फसल, छोटे अनाज के बाद कतार वाली फसल, दलहन के बाद अनाज इत्यादि। फसल रोपण अनुक्रम 2 या 3 वर्षों का हो सकता है, ठीक है। मतलब ऐसा नहीं कि जस्ट एक साल में जो चेंज हो रहा है वही, ऐसा कुछ नहीं है। तीन तीन साल में भी फसलों का चेंज करके आपस में रोपण या फिर जो चेंजिंग वगैरह होता है हम कर सकते हैं, ठीक है। आगे देखिए, प्रतिवर्ष भारत में कितना कृषि का कूड़ा और खरपतवार इकट्ठा होता है या यानी कि निकलता है, मतलब एक साल में कितना कूड़ा करकट और खरपतवार निकलता है, तो ये 350 मिलियन टन निकलता है। कितना निकलता है? 350 मिलियन टन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, भारत में ग्राम पंचायतों की कुल संख्या कितनी है, याद कर लीजिएगा। उपयुक्त में से कोई नहीं है फिलहाल, यहाँ पे ऑप्शन में से कोई नहीं है फिलहाल, यहाँ पे जो संख्या है ये इतनी है, 240 202, ऐसे आपको याद करना है, ठीक है। भारत में कुल ग्राम पंचायतों की संख्या 240 202 है, लगभग इतना पड़ता है, ठीक है, जिसके अंतर्गत लगभग 6 लाख ग्राम पंचायत आते हैं। पंचायतें स्थानीय स्वशासन संगठन के अंतर्गत पंचायती राज आते हैं, ठीक है। तो कितना है लगभग ये 240 202, ऐसे आपको याद करना है कि 240 202, और लगभग ये आप ऐसे याद कर सकते हो कि 25 4 0 आगे लगा देना, ठीक है, यानी कि कितना हो जाएगा 2,50,000, ठीक है, 2,50,000 अप्रॉक्स है, लेकिन जो डिटेल अगर आप एग्जैक्ट की बात करोगे तो 240 202, ठीक है, 2.5 लाख आप बोल देना ऐसे अप्रॉक्स है, और 240 202 आपका, और 24 लाख करीब जो है यहाँ पे 2,40,000 करीब यहाँ पे सही जा रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, भारत में कुल वन क्षेत्र कितना है, तो उपयुक्त में से कोई नहीं अगेन।
मतलब मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि इन्होंने पेपर किस तरह से बनाया हुआ है, इतना अजीब टाइप में पेपर सच में बना हुआ है। यहाँ पे डेटा के बारे में ज़्यादा पूछा जा रहा है, आप देख रहे होंगे इतना डेटा पूछा जा रहा है कि मतलब ये है ये है। अब यहाँ पे देखिए, और मतलब दो क्वेश्चन तो ऐसे मिल गए। ये देखिए आप, कोई उम्मीद है यहाँ पे कि ऐसे मतलब ऐसे करके पूछेगा कि भारत में ग्राम पंचायतों की कुल संख्या कितनी है, और ये देख के फिर लास्ट में उपयुक्त में से कोई नहीं, अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चन है। और ये भी मुझे लग रहा है कि अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चन है कि भारत में कुल वन क्षेत्र हैं, अगेन दिया हुआ है, और इसके बाद में यहाँ पे भी ऑप्शन दिया रहा है उपयुक्त में से कोई नहीं। फिलहाल देख लीजिए, पेपर है कैसे भी कुछ भी घुमा के दे सकता है। वन सर्वेक्षण रिपोर्ट 2015 के अनुसार भारत में कुल वन क्षेत्र इतने पे फैले हुए हैं, आप लोग ध्यान देना, सत्तर सोलह तिहत्तर कितने फैले हुए हैं, सत्तर सोलह तिहत्तर वर्ग किलोमीटर पे फैले हुए हैं, ठीक है, जो पूरे भौगोलिक क्षेत्र का इक्कीस दशमलव तीन चार परसेंट है। याद कर लेना भाई, ये भी दे सकता है, जब डेटा ही पूछ रहा है तो डेटा में कुछ भी डाल सकता है, ठीक है। तो जो पूरे भौगोलिक क्षेत्र का इक्कीस दशमलव तीन चार परसेंट है, ठीक। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ठीक है, आगे देखिए, फिलहाल मैं आपको फिर से याद दिला दूं कि आपको याद करना है कि वन सर्वेक्षण रिपोर्ट 2015 के अनुसार भारत में कुल वन क्षेत्र सत्तर सोलह तिहत्तर, सत्तर सोलह तिहत्तर, सत्तर सोलह तिहत्तर, सत्तर सोलह तिहत्तर वर्ग किलोमीटर पे फैला हुआ है। तीन चार बार बोल रहा हूँ, आपके दिमाग में बैठना चाहिए, सत्तर सोलह तिहत्तर, मुझे तो याद हो गया। कुल खेती क्षेत्र से तात्पर्य है सी, कुल क्षेत्र, कुल खेती क्षेत्र से तात्पर्य आपका है वर्ष में शुद्ध खेती किया गया क्षेत्र प्लस वह क्षेत्र जिसमें एक बार से अधिक खेती की गई। वर्ष में शुद्ध खेती किया गया क्षेत्र मतलब पर्टिकुलर अगर ये एरिया है तो इतने क्षेत्र में शुद्ध खेती की गई हो, और वह क्षेत्र जिसमें एक, एक जिसमें एक बार से अधिक खेती की गई हो, ठीक है, एक बार से अधिक खेती की गई हो एक, एक साल में, तो ये आपका हो जाएगा कुल खेती क्षेत्रफल से तात्पर्य, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी रूट क्रॉप नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सी रूट क्रॉप नहीं है, वो जो जड़ वाली क्रॉप होती है वो नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे रूट वाली जो क्रॉप है वो ईख नहीं है, ठीक है। आ, रूट क्रॉप फसलों का खाद्य पदार्थ उनके तनों व जड़ों में संचित होता है, जैसे आलू, चुकंदर, शकरकंद इत्यादि। आप चीज़ें समझ गए होंगे। ईख रूट क्रॉप फसल नहीं है, क्योंकि आप जानते होंगे कि इसका जो रस वगैरह होता है वो बाहर होता है, तने में होता है, ठीक है, तो ये रूट से संबंधित नहीं है। देखिए अगला क्वेश्चन है, गेहूं में प्रोटीन का प्रतिशत कितना होता है? तो गेहूं में प्रोटीन का प्रतिशत कितना होता है? बारह होता है, यानी कि गेहूं में बारह परसेंट प्रोटीन होता है। आगे देख लीजिए, गेहूं में सामान्यतः आठ से पंद्रह परसेंट प्रोटीन होता है। गेहूं में सामान्यतः इतना परसेंट प्रोटीन होता है, आठ से पंद्रह परसेंट, और पैंसठ से सत्तर परसेंट कार्बोहाइड्रेट होता है, और इसके बाद में वन पॉइंट फाइव परसेंट आपका वसा एंड टू परसेंट खनिज पाया जाता है। आगे देखिए दोस्तों, परिक्षेत्रीय मृदा को और क्या कहते हैं? परिक्षेत्रीय मृदा को उपयुक्त सभी, यानी कि देखिए परिक्षेत्रीय का मतलब ये होता है कि अगर आप यहाँ पर रह रहे हो तो इसके आसपास की मृदा को हम क्या बोलते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं? उपयुक्त सभी, यानी कि क्या बोलेंगे? ट्रांसपोर्टेड मृदा, ड्रिफ्ट मृदा, अवमूल्यन, अल्यूवियल मृदा, ठीक है, ये सारी सारी चीज़ें हम बोलते हैं। देखिए इसमें इन्होंने क्या एक्सप्लेन किया है, परिक्षेत्रीय मृदा उसे कहते हैं जहाँ पर वहाँ के वातावरण के अनुसार प्रभाव पड़ता हो, अर्थात क्षेत्रीय मानसून या क्षेत्रीय जलवायु का प्रभाव पड़ता हो। ट्रांसपोर्टेड, ड्रिफ्ट, अवमूल्यन आदि क्षेत्रीय मृदा हैं, ठीक है। फिर से बोल दे रहा हूँ, परिक्षेत्रीय मृदा उसे कहते हैं जहाँ पर वहाँ के वातावरण के अनुसार प्रभाव पड़ता हो, अर्थात क्षेत्रीय मानसून या क्षेत्रीय जलवायु का प्रभाव पड़ता हो, ठीक है। मतलब वहाँ के जो क्षेत्रीय मानसून या क्षेत्रीय जलवायु है उसका प्रभाव मृदा पे पड़ता हो, उसको बोलते हैं क्षेत्रीय मृदा। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एनपीके किस आनुपातिक प्रयोग की संस्तुति की गई है? एनपीके मतलब होता है नाइट्रोजन, ठीक है, और इसके बाद में फास्फोरस एंड then potassium, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम का अनुपात कितना होना चाहिए, तो चार दो दो का अनुपात होना चाहिए। वैसे अगर देखा जाए तो टू वन वन लिखा हुआ है, है ना, नहीं नहीं यहाँ पे ये डेटा आपका सही है, आपका यहाँ पे डी सही है, यानी कि चार दो दो, तो भाई ऑब्वियस सी बात है भारत में एनपीके का अनुपात जो है चार दो एक है, यानी कि यहाँ पे आपका ऑप्शन बी सही है। इन्होंने यहाँ पे डी लिखा हुआ है और ये आपका ऑप्शन बी सही है। दोस्तों आपका बी ऑप्शन ही सही होगा, क्योंकि चार दो दो ये खुद ही गलत लिखा हुआ है मेरे हिसाब से। यहाँ पे टू वन एंड वन होना चाहिए, यानी कि चार दो एक आपका ऑप्शन यहाँ पे सही होना चाहिए जहाँ तक मुझे लग रहा है। ऑप्शन में इन्होंने डी लिखा हुआ है, लेकिन जो यहाँ पे है आंसर आपका बी है, तो आप इसको बी याद कर लीजिएगा, टू फोर टू वन का, ठीक है। कितना होना चाहिए? फोर टू वन का। आ, अगर चीज़ें मुझे पता होती है तो मैं बाद में इसको पिन कर दूंगा, आप लोग कमेंट सेक्शन में जाके पिन में भी देख सकते हो, ठीक है। आगे देखते हैं दोस्तों, पूसा रूबी किसकी उन्नत किस्म है? पूसा रूबी किसकी उन्नत उन्नत किस्म है? तो ये टमाटर की उन्नत किस्म है। पूसा रूबी टमाटर की उन्नत किस्म है। पूसा रूबी टमाटर की उन्नत किस्म है जिसे भारतीय कृषि संस्थान दिल्ली द्वारा विकसित किया गया। यह जल्दी पकने वाले टमाटर की प्रजाति है और टमाटर की अन्य प्रजातियां हैं पूसा गौरव, यहाँ पे आप देख सकते हो पूसा गौरव, अर्का सौरव, सोनाली, रश्मि, अविनाश। ये क्या है? टमाटर की किस्में हैं। दोस्तों फसल और उनकी किस्मों से संबंधित मैं वीडियो लाऊंगा, पूरा का पूरा एक वीडियो में मैं फसल और उससे संबंधित चीज़ों को पढ़ाऊंगा, वहाँ पे दिखाऊंगा और सारे उसी उसी सेशन में मैं आपको लर्न कराने की भी कोशिश करूंगा शॉर्ट ट्रिक से, ठीक है। देखिए आगे बढ़ते हैं।
एक थ्रेसर द्वारा दानों का अधिक नुकसान कब हो सकता है? तो अगर इसकी जब गति ज़्यादा होगी तो वो दानों को काफ़ी नुकसान करेगा, क्योंकि जब गति ज़्यादा होगी तो प्रेशर अंदर अच्छा खासा बनेगा और अंदर जब प्रेशर बनेगा तो वो जो कण होंगे उसके वो जाके उस पर लगेंगे जो वो नाश्ता है और उससे वो टूट जाएंगे और वो प्लेट से कट जाएंगे और भूसे के रूप में बाहर वो उड़ जाएंगे। तो यानी कि अगर फ्रेश थ्रेसर बहुत तेज़ चलेगा तो वो दानों को नुकसान करता है, ठीक है। तो थोड़ा सा जितना उसका एक जितना कांस्टेंट एक होना चाहिए उतना करके हमें चलाना चाहिए, ज़्यादा तेज़ नहीं चलाना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, दीमक को नष्ट करने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त रसायन कौन सा है? तो दीमक को नष्ट करने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त रसायन मोनोक्रोटोफस है, ठीक है। मोनोक्रोटोफस, मोनोक्रोटोफस जो है ये दीमक को नष्ट करने की सर्वाधिक उपयुक्त रसायन है। दीमक लकड़ी, कागज और अन्य वस्तुओं को नष्ट कर देता है, आपको पता ही होगा, इसमें कुछ कहना नहीं है। अगला देखिए, इनमें से कौन ग्रामीण विकास का वर्तमान कबीना कैबिनेट मंत्री है? तो इनमें से कौन सा ग्रामीण विकास का वर्तमान कबीना या फिर कैबिनेट मंत्री है? तो देखिए यहाँ पे जो प्रश्नकाल के समय में ये चौधरी वीरेंद्र सिंह भारत के ग्रामीण विकास मंत्री थे। प्रश्नकाल के समय में वीरेंद्र सिंह भारत के ग्रामीण मंत्री थे और 2019 के बाद से कैबिनेट मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर हो गए हैं। तो आप लोग ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे वीरेंद्र और नरेंद्र दोनों लग रहे हैं ना, तो नरेंद्र आप ऐसे समझ लो कि नरेंद्र मोदी बाद में, अभी तो हाल ही में प्राइम मिनिस्टर बने हैं, तो आप ऐसे समझ लेना कि जो बाद में आ, आ, क्या बोलते हैं ग्रामीण विकास मंत्री बने हैं वो नरेंद्र हैं, और जो पहले बने थे वो वीरेंद्र थे, ठीक है। आप ऐसे लर्न कर सकते हो। आगे देखिए, अगला है फसल बुआई, फसल कटाई परीक्षण, क्रॉप कटिंग एक्सपेरिमेंट किस लिए किया जाता है? तो यहाँ पे आपका ऑप्शन बी सही है, उपज का उपज का अनुमान लगाने के लिए क्रॉप कटिंग एक्सपेरिमेंट किया जाता है। किस लिए किया जाता है? उपज का अनुमान लगाने के लिए। फसल कटाई परीक्षण उपज का अनुमान लगाने के लिए किया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, आंवले की आंवले का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ पे होता है? तो आपको पता होगा बाराबंकी में सर्वाधिक उत्पादन होता है। कभी-कभी जब ऑप्शन में सुल्तानपुर लिख देगा तो वहाँ से बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे, तो सुल्तानपुर पे भी मार्क कर देंगे, लेकिन आपका ऑप्शन सही होगा प्रतापगढ़, ठीक है। आपको पता होगा कि आंवले में विटामिन सी पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, खसरा और खतौनी कौन तैयार करता है? बहुत ही बेसिक, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, पटवारी तैयार करता है, ठीक। खसरा और खतौनी पटवारी तैयार करता है। खसरा और खतौनी जमीन, खेतों या कृषि भूमि का वैधानिक दस्तावेज है जिसके जो भी है, ठीक है। तो दोस्तों ये सेशन मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने एंजॉय किया होगा और यूपी स्पेशल ग्रामीण से संबंधित जो भी ऑप्शन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन सकते हैं, सारे के सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को हम विभिन्न प्रकार के किताबों से या फिर सोर्स से या फिर प्रीवियस ईयर का जो मॉक पेपर रहा होगा उससे तरह तरह के सोर्स से हम यहाँ पे सारे के सारे ऑब्जेक्टिव्स कराने की कोशिश कराएं, करेंगे। लगभग हज़ार, लगभग दो हज़ार ऑब्जेक्टिव्स का हम टारगेट लेके चल रहे हैं, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा उनकी बात हम कर रहे हैं, ठीक है। तो और जो बाकी थ्योरेटिकल पार्ट है वो तो मैं ऑलरेडी कवर ही करा रहा हूँ, धीरे धीरे चल रहा है स्टेप, क्योंकि दोस्तों मैं वीडियो तो बना सकता हूँ लेकिन मुझे वीडियो बनाने की जगह सही से नहीं मिलती है। अब एक घंटा मुझे शांति कहाँ मिलेगा, वो रात में मिल पाता है। और रात में आप एनर्जी देख रहे हो, आवाज़, आवाज़ आप खुद लोग एनालिसिस कर रहे होगे, थोड़ी सी दबी आती है, रुखी आती है, क्योंकि रात में क्या है कि सब लोग सोते हैं, उस टाइम पे बनाता हूँ वीडियो, तो वैसे भी काफ़ी टाइम लेट से बना रहा हूँ, लगभग दो तीन बज रहा है, आप सोच सकते हो कितना मेहनत पड़ जाता है। तो मैं उम्मीद करता हूँ धीरे धीरे हम, जैसे होता है ना कछुआ जो चलता है, हम उस चाल से चल रहे हैं, लेकिन आने वाले समय में सारे के सारे टॉपिक हम कवर कर देंगे यूपी स्पेशल और ग्रामीण से संबंधित, ठीक है। तो अगर वीडियो सेशन को आप, वीडियो सेशन को आपने एंजॉय किया है, समझ में चीज़ें आई हैं, तो आप एक लाइक बटन दबा देना, बेल आइकन को ऑन कर देना, ताकि जो नेक्स्ट अपडेट दूँ मैं आपको वो आपको मिल जाया करे, ठीक है। मिलते अगली वीडियो में, जय हिंद।